नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easyway Global. चलिए आज हम बात करेंगे CITS और spot admission को लेकर, और इसमें ट्रांसफ़र के लिए भी नोटिस जारी किया गया है। दोनों चीज़ें एक नोटिस में दिया गया है जिसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले इसके लिए आपको nimionlineadmission.in इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा और इस पेज पे यहाँ पर देख सकते हैं CITS 2020 admission site link, और इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलेगा और इस पेज पर आएंगे तो यहाँ पे ये नोटिस आपको दिखाई दे रहा होगा, final spot and transfer schedule. इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको डाउनलोड करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप या आपका कोई मित्र CITS कर रहा है तो training methodology, principle of teaching के लिए हमारे Easyway coaching से टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो गया है। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए POT लिखकर जो व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है इस पर आप मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा और आप POT join कर सकते हैं। दोस्तों POT बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ट्रेनिंग मेथोलॉजी, और इसका प्रैक्टिस सेट मेरे पास अवेलेबल है। आप ज़्यादा जानकारी के लिए आप मैसेज कीजिए, आपको प्रॉपर बताया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इसको हम डाउनलोड करते हैं। इसके बाद तो ये नोटिस डाउनलोड हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे final transfer and spot admission CITS 2020। और ट्रांसफ़र के लिए कुछ पॉइंट्स है जो मैं आपको जिक्र करता हूँ। सबसे पहला पॉइंट ये है कि उनका ट्रांसफ़र नहीं होगा जो जिनका फर्स्ट चॉइस मिल चुका है, पहला। दूसरा ये है कि जो ट्रांसफ़र करा चुके हैं, एक बार जिनका ट्रांसफ़र हो चुका है वो दोबारा से ट्रांसफ़र में भाग नहीं ले सकते हैं। लेकिन वैसा कैंडिडेट जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है वो फिर से ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या वैसा कैंडिडेट जिनको लगता है कि उनको कॉलेज चेंज करना चाहिए तो वो भी ट्रांसफ़र में भाग ले सकते हैं। बस कंडीशन ये है कि आपका पहला चॉइस कॉलेज ना हो। ये जो ट्रांसफ़र है 15 फरवरी मंडे को ये स्टार्ट होगा और सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 5:30 बजे तक इसका पोर्टल ओपन रहेगा। आपको इसके लिए जो आपका लॉगिन आईडी है वेबसाइट पे, आपको लॉगिन आईडी इससे लॉगिन करना होगा। इसके बाद वहाँ पे ट्रांसफ़र के लिए आप अपना कॉलेज की चॉइस करेंगे। सीट आप सबसे पहले आप सीट देखें कहाँ सीट खाली है, उसके अनुसार आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर देंगे। और ये जो ट्रांसफ़र होगा, मान लीजिए एक दो सीट है किसी कॉलेज में और 10 लोगों ने अप्लाई किया है, तो जिनका मार्क्स ज़्यादा होगा उनको ट्रांसफ़र सबसे पहले किया जाएगा। इसके बाद बचे हुए सीट पर बाकी लोगों को ट्रांसफ़र की जाएगी। तो ये रहा ट्रांसफ़र का इन्फॉर्मेशन। और ये 15 फरवरी मंडे को स्टार्ट है। आप उस दिन 10 बजे से 5:30 के बीच में अवश्य अगर करना चाहते हो तो कर लीजिएगा। इसके बाद spot admission की बात करते हैं।
spot admission आपका AICET जो मार्क्स है उसके बेस पर किया जाएगा और वही लोग इसमें अप्लाई करेंगे जो इस एग्ज़ाम को दिए थे। अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जो AICET जो इसका ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था और उसमें एग्ज़ाम नहीं दिए थे या फॉर्म अप्लाई नहीं किए थे, वो लोग इसमें भाग नहीं ले सकते। मतलब उन्हीं के लिए है जो एग्ज़ाम दिए थे जिनका रिजल्ट आ चुका है और जिनका एडमिशन नहीं हुआ है, इसमें वो spot admission में भाग ले सकते हैं। तो spot admission की जो डेट है यहाँ पे 15 और 16 है फरवरी है, मंडे और ट्यूसडे को है। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिया गया है। यहाँ बताया गया है कि सबसे पहले आपको जो वैकेंट सीट है NSTI college में, ITOT college में, वहाँ चेक करना है कितनी सीट खाली है। इसके बाद आप लॉगिन करेंगे, जो लॉगिन ID और पासवर्ड आपको मिला होगा उससे लॉगिन करेंगे। इसके बाद आप इंस्टीट्यूट को सिलेक्ट करेंगे जहां आप spot admission लेना चाहते हैं। मैक्सिमम 4 कॉलेज को आप चॉइस कर सकते हैं, मतलब 4 कॉलेज को चूज करेंगे, चॉइस करेंगे जहां आपको एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर आप काउंसलिंग फ़ी नहीं जमा किए हैं तो काउंसलिंग फ़ी पेड करना होगा। अगर आप जमा कर चुके हैं तो आपको काउंसलिंग फ़ी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आपको ऑटोमेटिकली रैंक दिखाएगा, जो भी आपका चॉइस फिल किए होंगे कि उसके अनुसार आपको दिखाएगा कि आपको कॉलेज में कितना रैंक है। और ये होगा 16 फरवरी को। इसके बाद सीट अलॉट हो जाएगा आपके चॉइस के अनुसार। हो सकता है किसी को सीट मिले किसी को नहीं मिले। फिर क्या करना है आपको, आप इसके बाद आप नियरेस्ट NSTI college में, सॉरी नियरेस्ट NSTI में नहीं, जहां भी आपका सीट अलॉट हुआ उसी कॉलेज में आपको जाना होगा। मान लीजिए अगर हैदराबाद कॉलेज आपको चॉइस किए वहां मिल गया, आपको हैदराबाद जाना होगा, चेन्नई जाना होगा, जहां भी कॉलेज आप चॉइस करेंगे, जो भी कॉलेज आपको मिलेगा उसी कॉलेज में जाकर आपको एडमिशन लेना होगा। लेकिन इसके लिए टाइम देगा आपको 15-16 तो आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। और spot admission के लिए 17, 18, 19 और 20, ये 17 से लेकर 20 3 दिन टाइम दे रहा है आपको उस कॉलेज में पहुंचकर एडमिशन लेने के लिए। तो इस तीनों डेट में आप वहां पर जाकर एडमिशन ले सकते हैं। और ये आपका डिटेल्स समाप्त हुआ। आप इसे और भी अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं CITS में एडमिशन लेना तो आपके लिए एक अंतिम मौका है सेशन 2020-21 के लिए, और यहाँ पे जाकर आप एडमिशन ले सकते हैं।
गैस बंद कर दिए।
तो चलिए आज के लिए बस इतना ही था। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।